जहिंद सभी को अरे जो अपने लिए अपने माबाप के लिए और अपने सपनों के लिए नहीं लड़ सकता है तो सलावो देश के लिए क्या ड़ेगा जिसको जिसको लगता है कि दिली जाने इसको फाइदा नहीं होगा वह अभी वीडियो छोड़के निकल जाए और चैनल को भी हमको किसी को अबसकता नहीं है सौट में यहीं बास समझे कि नेक्स्ट बार अभी जो भरती आने वाला है 40,000 के आसपस भरती आएगा उसमें कोई गारेंटी नहीं है दस परसंट भी गारेंटी नहीं है कि आप लोग सलक्षन ले पाईएगा क्योंकि नया भीड देख लिजिए और आप लोग यहां तक पहुच के गीरें है नीचे जिसको जटका लगा है वो जरूर जाएगा ठीक है फिर हम जहीं बात बोलता है कि जो सला अपने हग के लिए नहीं लड़ेगा वो देश के लिए क्या लड़ेगा कुछ नहीं हो सकता कि सरकार तक बात नहीं पहुच रही है सब पहुच रहा है आपको यह लगता है ना कि सब कोई सांत बैठा ऐसा नहीं है जब तक अधिक से अधिक भीड नहीं होगा अचा पूनम पंडित जी ने क्या कहा आप सुने थे उनका सुनिये गा कभी उन्होंने कहा कि देखिए कुछ नहीं होगा और यहीं तो है हमरा भारत देश एक दूसरे के पीट पर रखके बंदूग चलाना अरे साला सब कोई अपने अपने लिए जानों जी यह सोचके जाओ कि हम जाएंगे तो हमको लाब होगा कभी आज तक कोई मेनद करवें ने करता सुचता है दूसरे करेगा हमको लाब हो जागा वैसे तोड़न होता है देखिए सौट में यही बास समझेए मेरा कहाने मतलब है कि अभी आप लोग जान रहा है कि एक तारिक से ले करके एक अप्रेल से ले करके साथ अप्रेल तक को लग रहा है इसलिए वह वहां पर है ठीक है और आप लोग सिर्फ कमेंट में लिखते हैं और मेडिकल फिट लिखने से कुछ नहीं होता है आईए अगर पर पहुंचे तब पता चलेगा कि क्या है दुनिया ठीक है कभी बाहर निकल के अंदोलन करके देखिए कैसे होता है काहे की सरकार का सिति इतना खराफ है कि अब अगले बार दीखिए गए कि उसमें आप लोग रीटन निकाल लिए अगर रीटन भी निकाल लिजेगा तो को यहां तक पहुच के लटके हुए हैं उनको लगता होगा कि हम कहा तक पहुचे है और बहुत सारे इस्टुडेंट आत्मत्या किये हैं कहें क्या सोचके यहीं ना कि उनका सपना था उनको नहीं मिला नहीं आप लोग जानते हैं जब आप लोग का रिजल्ट आया होगा उनको बहुत सारे स्टुडेंट बता रहे थे जब उनका रिजल्ट आया जब रात में बताए अपने माता पिता अपने प किसान सब जो आप देख रहे हैं किसान अंदोलन कर रहा है अभी वो लगातार प्रदशन कर रहा का है यही छोच्ड़के 10 कि हम भी आप कर सकते हैं लेकिन एक बार पर जाईए और देखे क्या होता है अभी यही समझ लिजिए कि अगर अभी आवाज नहीं उठेगा तो पिर जीवन में कभी आवाज नहीं उठेगा यही एक बात याद रखे कि जिन्दगी भर तर दिल्ली बंबर धाका कमाना पड़ेगा समझे और आप लोग देखते होंगे कि गौण देहात में बहुत सारे चोटे उम्र में आदमी निकल गएते काम करने के लिए उसी में आप सामील हो जाईएगा बांकि कोई उपाय नहीं है कोई उपाय नहीं है सरकारी नौकरी छोड़ी है यह आप लोग का जो सपना था फो में बैठके दिखाओ जो 2014 में गुरूप डी निकाला था न उसको बोलिए कि अभी उनलाइन एक्जाम में बैठो और हमको 30 नंबर लाके दिखा दो ठीक है तो अब दुनिया बदल गया है आप जाणना है कि मोदी जी हमारे बहुत सुंदर लड़के हैं वह बोल रहते कि द के लिए आप लोग आराम से दिल्ली पहुच सकते हैं जोरीन ने की टिकट कटवाना है टिकट काहे कटवाईएगा अब यह ने बहुत आएगा अगर आपके पैसा आए तो जनरल में कटवाईए ठीक है लेकिन आप जाईए एक बार आप कभी देखिए आप अपने भाई ब सब्सक्राइब और अपना दुख दर्द जो है साजा कीजिए तब पता चलेगा की दुनिया कहां से कहां तक है और आप लोग घर में सुए हुए हैं ऐसे नहीं होता है ख़ब सकता है अगर वो काता है यह तो अधिक बात तो हम नहीं करेंगे यही काने का बिडियो बनाने का मैनू देश मेरा यही है जितने भी 2018 कंडिरेट है जिसके साथ हम बहुत दिन से जुड़े रहे आज 3 साल हो गया सबका दुखदर्ध हम समझ रहे थे उतने दिन से और अभी भी समझ रहे हैं हम समसते हैं कि उनके उपर क्या बीत रहा है और कैसा जटका उनको लगा है इस वार समझे बात को और ऐसा बात नहीं कि सरकार को यह सब पता नहीं है लेकिन सरकार जानते हुए भी अंदेखा कर रह रिखाए सरकार तो ख़ली दिखावा है समझे कहले डैलोग वाजे मेरे यहाँ यूवा है हम यूवा की रोज़गाड देंगे बार देंगे कुछ नहीं देंस हैं तो यह घुशा लगता है तो कुछ मन से निकलता है मुसे भी निकलता है बलना नहीं चाहिए परदान मंतरी जी अभी हमारे हैं लेकिन अगर युवा चाले तो कुछ भी हो सकता है लेकिन घटना यह हो गया सलाखी गलती से जीत गया भाजपा और बार वार हम लोग मोदी जी का दाढ़ी उड़ी देखके जो है जिता दिया उनको संगे लेकिन अगला वार यह गलती मत कीजिए हम भी भाजपा का बहुत बड़ा सपोर्टर थे एक हम भाजपा कॉंग्रेस नहीं करते हैं बाबु यहां पर इसाब बात को हटा दीजिए हमको इस सबसे कोई मतलब नहीं है हम चाहता है कि सबको नही इतनो इतना नया नया सीट बनेगा है आपका एक लागए 11000 सीट कहां चले गया कॉंस्टेबल क्या नित्या नंद्रा जी बहुत सुंदर लड़के हैं आप बोलतों दिये फटाक से लेकिन फिर कुछ नहीं हुआ तो नेता का वादाब कभी विसास मत किजिए अरे देखिए हम फिर लास्ट में कते हैं बहुत दूर तक फिर भटक के चले आगे लेकिन मेरा बात सुनिए दिल्ली जाईए और जाना अगर हो गात तब यह कमेंट कीजिएगा नेत कमेंट मेंट मत कीजिए ठीक है हम नेक्ट विडियों जरूर चर्चा करेंगा नन्यवाद